हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है सभी का मेरे यूट्यूब चैनल SB medicine में। आज हम रिव्यू करने वाले हैं scarend gel के बारे में। इसके क्या क्या यूजेज हैं, बेनिफिट्स हैं, प्रिकॉशन है और सबको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं। जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें और अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलते रहें। scarend gel मैनकाइंड फार्मा का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस होती है दो सौ उनचालीस रुपये अट्ठावन पैसे पर पैक। ये पंद्रह ग्राम के पैक में होते हैं, जिसका कंटेंट्स होता है एलियम केपा एक्सट्रैक्ट जीरो पॉइंट एक ग्राम और हेपेरिन सोडियम होता है इसमें पचास इंटरनेशनल यूनिट और एलेंटोइन होता है इसमें जीरो पॉइंट जीरो एक ग्राम। इस क्रीम का यूज आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करें। यह क्रीम आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। scarend gel का उपयोग चोट, सर्जरी, जलने, मुहासे और चर्म रोग के निशान को हटाने के लिए किया जाता है। जैसे कि अगर आपको कोई डीवीटी की प्रॉब्लम है या फिर आपको कोई चोट लग गई है, कोई सर्जरी होने के बाद टांके लगे हैं, कील मुहासे होने की वजह से निशान पड़ गए हैं या गड्ढे हो गए थे, तो उस कंडीशंस में उन गड्ढों को और उन निशान को हटाने के लिए यह क्रीम बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। साथ ही अगर आपको कहीं जल गया था या फिर आपको प्रेगनेंसी के बाद पेट या जांघों पर मार्क्स आ जाते हैं, क्या होता है कि प्रेगनेंसी के बाद आपकी जांघों पे और पेट पे मार्क्स आ जाते हैं या फिर कोई स्टेज के जो मार्क्स होते हैं उनको हटाने के लिए बहुत ही ज़्यादा असरदार क्रीम है। कई बार आपको अंडर स्किन ब्लैक क्लोड आ जाते हैं, तब भी ये काफ़ी असरदार क्रीम है। साथ ही अगर आपको ड्राई स्किन की प्रॉब्लम है, खुरदरी स्किन, पपड़ीदार और खुजली वाली स्किन की समस्या है, तब भी इस क्रीम का यूज आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। ये नॉन स्टिकी क्रीम है, ये चिपकेगी नहीं। आपको बहुत सी बार ऐसे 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 पिंपल्स हो जाते हैं जो निशान छोड़ जाते हैं, स्किन पर गड्ढा हो जाते हैं, जैसे कि चेचक के निशान, उनकी वजह से आपको कहीं पे निशान पड़ जाता है, कट लग गया था तो उसका निशान हो गया हो, या फिर आपको किसी एक्सीडेंट की वजह से आपको कहीं घाव हो गया था और उस घाव का निशान पड़ गए हैं और आपको आपकी स्किन के नीचे खून के थक्के जम जाते हैं, काले काले निशान पड़ जाते हैं, तो भी ऐसी सभी तरह की परेशानियों को ठीक करने में ये काफी हेल्प करती है। कभी कभी डॉक्टर्स इसे सोराइसिस, थ्रोम्बोफ्लिबिटिस और पल्मोनरी एम्बोलिज्म जैसी प्रॉब्लम्स में भी यूज करने की आपको सलाह दे सकते हैं। इसे ध्यान रखें कि इसे आप ताजे जख्म पे ना लगाएं। इसे दिन में दो से चार बार आप लगा सकते हो। इसे लगाने से पहले जहां आप इसे यूज कर रहे हैं उस जगह को आप अच्छे पानी से, साफ पानी से आप उसे साफ कर लें और उसे उसके बाद इसे हल्के हाथों से लगा लें। इसे थोड़े लंबे समय तक आप यूज करने के बाद आपको इसका बेटर रिजल्ट मिलेंगे, क्योंकि कम समय में इसके रिजल्ट आपको नहीं मिलते हैं। आप थोड़े दिन अगर लगा के इसे छोड़ देते हैं, इसका यूज करने के बाद अगर आप इसे छोड़ देते हैं तो हो सकता है शायद आपको उतना ज्यादा फायदा ना हो जितना आपको होना चाहिए। और ध्यान रखें कि इसे सीधे आंख, मुंह और नाक में जाने से बचें। इसे लगाने के बाद आप हाथ अच्छी तरह से धोएं और इसे आप सिर्फ बाहरी यानी एक्सटर्नल यूज ही करना है आपको इसे।
जान लेते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो वैसे तो इसके कोई भी मेजर साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, पर कुछ जो आपको कभी कभार नजर आ सकते हैं वो हैं अप्लाई की हुई जगह पर जलन होना, खुजली होना या रेडनेस आ सकती है। पर ये साइड इफेक्ट ज़्यादा देर तक नहीं रहेंगे, थोड़ी देर में अपने आप ठीक हो जाएंगे। अगर ज़्यादा देर तक रहते हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video जरूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और channel को subscribe करना ना भूलें। Thank you.